हम सब लोग अपनी ज़िंदगी में सफल बनना चाहते हैं, लेकिन हमें ये समझ ही नहीं आता कि हम करें क्या, ऐसी क्या चीज़ें हैं जिनको हमें फॉलो करना चाहिए और जिनको फॉलो करके हम सफल बन जाएंगे। तो इसी चीज़ को समझने के लिए bob proctor ने एक बुक लिखी थी। उन्होंने बहुत सारे लोगों में कुछ कॉमन चीज़ें नोटिस की और उसके बाद उन्होंने एक बुक में उस चीज़ को लिखने की कोशिश की और उन्होंने बारह ऐसी चीज़ें बताई जो सफल लोगों को पता है, लेकिन हम लोग उसके बारे में कभी सोचते ही नहीं। तो चलिए एक एक करके उन बारह चीज़ों के बारे में समझते हैं, ये जानते हैं कि कैसे उनसे आप अपने जीवन को बदल सकते हो और सफल बन सकते हो। चैप्टर नंबर वन, सक्सेस। आप सफल होकर खुश नहीं बनोगे। अगर आप खुश हो तभी आप सफल बन पाओगे। अगर आप हमेशा दुखी होकर काम करते रहोगे तो आप कुछ भी कर लो, आप ज़िंदगी में कभी भी सफलता को महसूस नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप खुश हो तो आप एक ना एक दिन सफल ज़रूर बन जाओगे। और इसी चीज़ को जब आप समझोगे तभी आप पहले पॉइंट को अच्छे से समझ पाओगे। हाँ, ये सही बात है कि हम सब जब जन्म लेते हैं तो हमारी जो कंडीशंस होती है वो अलग-अलग होती है। कोई बहुत ज़्यादा अमीर फैमिली में पैदा होता है तो कोई बहुत ज़्यादा गरीब फैमिली में पैदा होता है। लेकिन इसके बाद भी कुछ चीज़ें दोनों इंसानों के पास कॉमन है। जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है उसके पास भी चॉइसेस है और जिसके पास पैसा नहीं है उसके पास भी चॉइसेस है। अमीर आदमी ये चूज़ कर सकता है कि वो पैसा कहाँ खर्च करेगा और जो गरीब है वो ये चूज़ कर सकता है कि वो किस तरह से अपने आप को आगे बढ़ाएगा। अगर आप कंप्लेन करते रहोगे तो आप वहीं के वहीं रह जाओगे और अगर अमीर बुरी आदतों में पड़ जाएगा तो वो भी बर्बाद हो जाएगा। सफलता का मतलब सबके लिए अलग-अलग हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि जिस रास्ते पर आपका दोस्त चल रहा है आपको भी उसी रास्ते पर चलकर सफलता मिल जाएगी। यही सबसे बड़ा कारण है। बहुत सारे लोग पढ़ाई से बोर हो जाते हैं क्योंकि वो किसी दूसरे को देखकर अपनी पढ़ाई की स्ट्रीम को चूज़ कर रहे हैं और जब वो स्ट्रीम में जाते हैं उन्हें पता चलता है कि वो उसके लिए नहीं बने, उस चीज़ में उनको मज़ा नहीं आ रहा है, तो वो उस चीज़ को कर ही नहीं पाते। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बस आज के बारे में सोच रहे हैं। वो बस ये सोच रहे हैं कि मेरी आज की ज़रूरतें कैसी पूरी हो जाए। लेकिन आपको ये भी समझना होगा कि अगर आपके पास एक प्लान नहीं है कि आपको आगे क्या करना है, एक डायरेक्शन नहीं है, तो आप हमेशा परेशानी में रहोगे क्योंकि आपको पता ही नहीं होगा कि आपको क्या करना है।
मान लीजिए एक ऐसा इंसान है जो एक रेगुलर जॉब पे जाता है, जिसके पास एक अपनी स्किल है और वो स्किल के अकॉर्डिंग काम करता है, तो उसको ये पता है कि मुझे ये काम करना है और मुझे इस चीज़ से पैसा मिलेगा और इस चीज़ को मैं और अच्छे से करूँगा तो मुझे और ज़्यादा पैसा मिलेगा। लेकिन वहीं पर एक ऐसा इंसान है जो हर रोज़ अलग-अलग काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसे सिर्फ सर्वाइव करना है। तो इस चीज़ में वो इंसान कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएगा। दूसरी चीज़ जो आपको समझनी होगी वो ये है कि आपको प्रोग्रेस की तरफ अपना ध्यान देना होगा। मतलब बहुत सारे लोगों को लगता है कि हम लोग हर रोज़ काम तो कर रहे हैं फिर भी हम सफल नहीं बन पा रहे। लेकिन सवाल ये है कि आपके अंदर क्या इम्प्रूवमेंट हुई है। आपने लास्ट टाइम ये कब सोचा था? आपका रूटीन हर रोज़ सेम हो सकता है, आप हर रोज़ सेम काम कर रहे हो सकते हो, लेकिन इम्प्रूवमेंट क्या हुई? क्या पिछले महीने भी आप वही काम कर रहे थे और इस महीने भी आप वही काम कर रहे हो? अब इसका मतलब ये नहीं है कि पिछले महीने जो आप अपनी स्किल में काम कर रहे थे इस महीने आप स्किल को चेंज कर दो। नहीं, कुछ ना कुछ कमियां पिछले महीने भी आपने अपने अंदर देखी होगी। क्या इस महीने उनको आपने चेंज किया या फिर वो कमियां वैसी ही है? इस चीज़ से पता चलता है कि आपके अंदर कितनी प्रोग्रेस हो रही है। मान लीजिए मैंने पहले महीने कोई स्किल सीखी, अब अगर मैं ये सोच रहा हूँ कि मुझे तो सब कुछ आ गया तो मैं कभी भी आगे नहीं बढ़ पाऊंगा, क्योंकि आपकी जो भी स्किल है उसमें आप हमेशा कुछ ना कुछ सीखते जाओगे, कभी भी आप उसमें परफेक्ट नहीं बनोगे, उस चीज़ में आप और अच्छे बनते जाते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे वीडियो एडिटिंग आती है तो मैं स्टार्टिंग में वीडियो एडिटिंग सीख कर थोड़ी-थोड़ी चीज़ें सीख पाऊंगा, फिर धीरे-धीरे मुझे उसमें और चीज़ें आएगी, फिर धीरे-धीरे मैं सीखूंगा कि कैसे मैं एआई की मदद से अपनी वीडियो एडिटिंग को और फास्ट बना सकता हूँ, लोगों को वीडियो एडिटिंग की सर्विस और अच्छे से दे सकता हूँ। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हो कि मैंने जो सीखा था मैं तो उसके बेस पर ही काम करूँगा, तो आप कभी भी प्रोग्रेस नहीं कर पाओगे। और इसी चीज़ को आपको अगर सक्सेसफुल होना है तो आपको समझना होगा कि सक्सेसफुल होने का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आप काम कर रहे हो। सक्सेसफुल होने का मतलब ये है कि आप काम भी कर रहे हो और इम्प्रूव भी कर रहे हो। बहुत सारे लोग ये कंप्लेन करते हैं कि हम बहुत ज़्यादा काम करते हैं लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क कैसे पड़ेगा जब आप अपने एक्शंस में बदलाव नहीं ला रहे हो, अपनी सोच में बदलाव नहीं ला रहे हो। अगर एक्शन और सोच सेम है तो रिजल्ट भी सेम ही रहने वाला है। इस चीज़ को आप जितनी जल्दी समझ जाओ, ये चीज़ आपके लिए उतनी ही अच्छी होगी। चैप्टर नंबर टू, डिसीजन। आपको एक चीज़ को हमेशा समझना होगा कि अगर आप कोई भी डिसीजन नहीं ले रहे हो तो आप फेलियर की तरफ ही जाओगे। आपको डिसीजन लेना चाहिए, चाहे आप गलत ही डिसीजन लो, उससे आपको सीख ही मिलेगी।
मान लीजिए मैं कुछ चीज़ सीखना चाहता हूँ, लेकिन मैं साथ में ये भी कह रहा हूँ कि मैं कोई गलती ही नहीं करूँगा, तो क्या मैं कभी इम्प्रूव कर पाऊँगा? बिल्कुल भी नहीं। आपको एक चीज़ को समझना होगा कि अगर आप डिसीज़न नहीं ले रहे हो तो आप ना तो कुछ सीख पाओगे, ना इम्प्रूव कर पाओगे और आगे भी नहीं बढ़ पाओगे। बहुत सारे लोगों को डिसीज़न मेकिंग में इसलिए प्रॉब्लम आती है क्योंकि वो गलत होने की वजह से डिसीज़न ही नहीं ले पाते और इस वजह से वो कभी इम्प्रूव ही नहीं कर पाते और अपनी गलतियों से कभी सीख ही नहीं पाते। आपकी सफलता की शुरुआत एक डिसीज़न से ही होगी। अगर आपको कोई बुरी आदत को छोड़ना है, अगर आपको कुछ सीखना है, तो वो डिसीज़न है जो मैटर करता है। जब तक आप वो स्ट्रांग डिसीज़न नहीं लोगे तब तक आप अपनी ज़िंदगी को नहीं बदल सकते। चाहे आप कितनी भी अच्छी किताबें पढ़ लो, चाहे आप कितनी भी अच्छी चीज़ें सुन लो, लेकिन जब तक आप वो डिसीज़न नहीं लोगे, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, तब तक आप अपनी ज़िंदगी को नहीं बदल सकते। लेकिन आपको एक चीज़ को समझना होगा कि अगर आपको सही डिसीज़न लेने हैं तो आपके पास उस फील्ड से रिलेटेड, उस चीज़ से रिलेटेड ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। ऐसा मत कीजिए कि जल्दी डिसीज़न लीजिए। आपको मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बस डिसीज़न ले लीजिए, कुछ भी डिसीज़न ले लीजिए, नहीं, बस उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कीजिए। अपनी पूरी सोच समझ से देखिए कि आपके लिए क्या अच्छा हो सकता है, क्या चीज़ आपकी ज़िंदगी को, आपकी हेल्थ को और आपकी फाइनेंशियल फ्रीडम को और ज़्यादा बेनिफिट देगी। जितनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन आपके पास होगी किसी भी फील्ड से रिलेटेड, उतना ज़्यादा फ़ायदा आपको उस चीज़ में देखने को मिलेगा। और ये भी हो सकता है कि आपके पास इंफॉर्मेशन हो, आपको लग रहा हो कि ये डिसीज़न मेरा सही ही होगा, लेकिन फिर भी डिसीज़न गलत हो गया, तो इस चीज़ में आपको सीखने को मिलेगा। आपको गलतियों से डरना नहीं है, आपको उनसे सीखना है, अपने डिसीज़न को नोट करना है और ये याद रखना है कि मैंने कहाँ गलती की और फिर आगे बढ़ना है। अपने आप से अभी एक सिंपल सा सवाल पूछिए कि आप अभी कहाँ पर हैं और आप आगे क्या अचीव करना चाहते हैं और कैसे आप उन चीज़ों को अचीव कर सकते हैं। अब जो भी आपकी फील्ड है उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इकट्ठा कीजिए। इसके लिए ये बुक्स मुझे पढ़नी पड़ेगी, ये चीज़ें मुझे सीखनी पड़ेगी, ये फेमस लोग हैं जो मेरी फील्ड में सक्सेसफुल है, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने कितनी मेहनत की है, और उस बेस पे अपनी सारी इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा करके डिसीज़न लीजिए और मेहनत करना शुरू कीजिए। कुछ चीज़ें आपको लोगों को नोटिस करके सीखनी पड़ेगी कि जो आपकी फील्ड में सक्सेसफुल लोग हैं, चाहे वो बिजनेस हो, पढ़ाई हो, कोई और फील्ड हो, वो ऐसा क्या कर रहे हैं जो आपको भी करना चाहिए। इस चीज़ को कॉपी नहीं कहते हैं। किसी भी अच्छी चीज़ को सीखने में कोई शर्म मत कीजिए।
जब तक आप सही रास्ते पर चल रहे हो तब तक उस चीज़ को करते रहिए। उसको कॉपी नहीं, इंस्पिरेशन कहते हैं। अगर आप किसी से इंस्पिरेशन लेकर कोई चीज़ अपने अंदर ला रहे हो, अगर वो अच्छी चीज़ है, अगर वो आपको बेनिफिट देती है, आपकी ज़िंदगी को सुधारती है, तो उसमें कोई भी बुरी बात नहीं है। चैप्टर नंबर थ्री, रिस्क। इस दुनिया में सबसे बड़ा रिस्क यही है कि आप रिस्क नहीं ले रहे, क्योंकि ये दुनिया बहुत तेज़ी से बदल रही है और कुछ ना करना ही आपके फेलियर का सबसे बड़ा कारण होगा। जैसे कि मैंने आपको पिछले पॉइंट में बताया कि आपको डिसीज़न लेना पड़ेगा, वहाँ पर यह चीज़ आपको बहुत ज़्यादा फील होगी कि मैं रिस्क ले रहा हूँ। लेकिन आपको एक चीज़ समझनी होगी कि इस दुनिया में आप जो भी चीज़ कर रहे हो वो रिस्क से भरी हुई है। आप पढ़ाई करते हो, आपको पूरी तरह से नहीं पता कि क्या आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा या नहीं मिलेगा। आप तो अपनी मेहनत कर रहे हो, लेकिन रिजल्ट आपके हाथ में नहीं है, लेकिन फिर भी आप पढ़ाई कर रहे हो। उसी तरह से आप कुछ भी कर रहे हो, उस हर फील्ड में रिस्क है, लेकिन आप रिस्क लेने से कब कतराते हो? जहां पर आपको अपने गोल पर डिसीजन लेना होता है। और जब तक आप इस डर से बाहर नहीं निकलोगे तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते। आपको अपने दिमाग से सबसे पहले ये बात निकालनी होगी कि अगर मेरा डिसीजन कोई गलत हो गया तो इसका मतलब ये है कि मैं फेल हो गया। ऐसा नहीं होता है। अगर आपका डिसीजन कोई गलत हो गया है तो इसका मतलब ये है कि आपने कुछ गलत किया और आपकी अंडरस्टैंडिंग या इन्फॉर्मेशन में कुछ गलत था, जिसकी वजह से आप उस चीज़ में गलत हो गए। लेकिन वहाँ से भी आप बहुत सारी चीज़ें सीखोगे और अगर आप उन चीज़ों को सीख कर आगे बढ़ोगे तो आप एक बारी में या दूसरी बारी में सफल बन जाओगे। अगर आप एक कदम आगे बढ़ाते हो और उसमें आपको हार का सामना करना पड़ता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप ज़िंदगी भर के लिए हार गए। आपको ये समझना होगा कि जब भी आप कुछ नया करते हो तो पहली ही बारी में आप उसमें सफल नहीं हो सकते। आप एक दिन में गाड़ी चलानी नहीं सीखते, समय लगता है। एक बच्चा एक दिन में चलना नहीं सीखता, उसमें भी समय लगता है। धीरे धीरे जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हो वैसे वैसे आप हर फील्ड में अच्छा करने लगते हो और यही चीज़ आपको अपने दिमाग में रखनी होगी। ये चीज़ हर सफल इंसान ने की है, चाहे वो कोई बड़ा बिजनेसमैन हो, कोई बड़ा एथलीट हो या फिर कोई भी बड़ा इंसान हो। आपको ये चीज़ समझनी होगी। For example Virat Kohli, Sachin Tendulkar, M S Dhoni, ऐसा नहीं है कि वो अपने हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। बहुत बार वो जीरो पर भी आउट हुए हैं, बहुत बार उन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी है, लोगों ने उनको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ भी किया है। लेकिन अगर आप उनकी ओवरऑल परफॉर्मेंस देखें तो आपको एक अच्छा रिजल्ट दिखेगा। तो फ़र्क इस चीज़ से पड़ता है कि आप क्या मेहनत करने के लिए और काम करने के लिए, अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए तैयार है क्या आप उस डिसीज़न को लेने के लिए तैयार हैं? और उस डिसीज़न में आपको अपने दिमाग से ये चीज़ निकालनी होगी कि आपको हमेशा सफलता ही मिलेगी। ये पॉसिबल नहीं है। आपको बहुत बार छोटे बड़े अप डाउन्स देखने पड़ेंगे और उन्हीं को फेस करके आप आगे बढ़ पाओगे। इस दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जिसने कुछ किया हो और उसके बाद उसकी लाइफ पूरी तरह से स्टेबल हो गई हो। अप एंड डाउन आता रहता है और जैसे जैसे आप इसको फेस करते रहोगे वैसे वैसे आप अपने आप को नई नई मुश्किलों के लिए तैयार करते रहोगे और इस चीज़ से आपका ही माइंडसेट और ज़्यादा स्ट्रांग होगा। Chapter number four, persistence. Author कहते हैं कि सफल बनने के लिए आपकी इंटेंशन बहुत ज़्यादा मैटर करती है। बहुत सारे लोगों की इंटेंशन ही स्ट्रांग नहीं होती। बहुत सारे लोग मेहनत करना बहुत बार इसलिए बंद कर देते हैं क्योंकि वो कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे होते हैं और जब वो उस प्रॉब्लम को कुछ दिनों तक हैंडल नहीं कर पाते तो वो उस काम को ही छोड़ देते हैं और फिर वो किसी दूसरी फील्ड में जाते हैं। वहाँ भी उन्हें किसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। फिर वो उस प्रॉब्लम से पीछे हटके उस चीज़ को करना भी छोड़ देते हैं। और इस तरह से एक इंसान कर तो बहुत सारी चीज़ें रहा है, लेकिन उसको सफलता नहीं मिल रही है। क्यों? क्योंकि उस इंसान की इंटेंशन क्लियर ही नहीं है। उसके दिमाग में एक ऐसा सफलता का फॉर्मूला फिट कर दिया गया है कि तुम कुछ करोगे और एक दिन तुम अचानक अमीर बन जाओगे। क्या ऐसा पॉसिबल है? अपने आप से सवाल पूछिए। नहीं। इसलिए आपको अगर कोई प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है तो देखिए कि उस प्रॉब्लम का बेस क्या है। किसी ना किसी तरीके से आप उसका सॉल्यूशन ढूंढ ही लोगे और जैसे जैसे आप उस प्रॉब्लम को फेस करते रहोगे वैसे वैसे आपको ये समझ आएगा कि आप उसका मुकाबला कर सकते हो और उसका सॉल्यूशन क्या है ये भी आपको पता चल जाएगा। बहुत बार आपको इस तरीके से सोचना होगा कि कुछ भी हो जाए मैं इस काम को करके रहूँगा। जब तक आपकी सोच ऐसी नहीं बनेगी तब तक आप सफल नहीं बन सकते। मैक्सिमम सक्सेसफुल लोगों को आप इस तरह से काम करते हुए देखोगे, उन्हें फ़र्क ही नहीं पड़ता है कि वो फेल हो रहे हैं। वो पिछले दिन फेल होते हैं और अगले दिन दोबारा उसी काम पर लग जाते हैं, क्योंकि उन्हें उस काम को करना है। बस वो एक चीज़ को ट्राई करते हैं, फिर उस चीज़, फिर उसी फील्ड में दूसरी चीज़ को ट्राई करना शुरू कर देते हैं, दूसरा आइडिया लाकर उस पर काम करना शुरू कर देते हैं। वो फील्ड को नहीं छोड़ते, वो गोल को नहीं छोड़ते, वो अपने आइडियाज़ को चेंज करते जाते हैं कि ये चीज़ अगर इस तरीके से नहीं होगी तो इस तरीके से होगी। इसी चीज़ को आपको भी समझना होगा।
इसीलिए इस चीज़ को हमेशा याद रखिए कि आपकी इंटेंशन बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि आपको इस काम को करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। और ये भी याद रखिए कि छोटी सफलताओं के बाद भी बहुत सारे लोग डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और उसके बाद ये होता है कि वो जब डाउनफॉल में आते हैं तो उन्हें लगता है कि वो इस चीज़ से कभी बाहर ही नहीं निकल पाएंगे। इसलिए छोटी सफलताओं से अपने आप को डिस्ट्रैक्ट मत होने दीजिए। और दूसरी चीज़ याद रखिए, अगर आपको सफल बनना है तो आपको वो मेहनत भी करनी पड़ेगी जो सफल लोगों ने की है। अगर आप बस वहाँ पहुँचने का सपना देख रहे हैं और वो एक्शन नहीं ले रहे हैं तो आप कभी भी सफल नहीं बन सकते। Chapter number five, responsibility. Author कहते हैं कि जब आप जिम्मेदारी की बात करते हो तब आप फ्रीडम की भी बात करते हो। bob proctor यहाँ पर बताते हैं कि बहुत सारे लोगों को लगता है कि वो आज़ाद है, लेकिन उन्हें ये पता ही नहीं है और वो लोग ये रियलाइज़ ही नहीं करते कि वो अपने सोच के और मन के गुलाम है। जो भी उनका मन कहता है वो लोग वही चीज़ें करते हैं। अब उनका मन क्या कहता है? उनका मन वही चीज़ें उनको बताता है जो उनके आसपास का समाज, उनके आसपास के दोस्त उन्हें बता रहे हैं और वो वही चीज़ें करते जा रहे हैं। वो ये नहीं सोच रहे या नहीं पूछ रहे कि क्या ये मेरे लिए सही है या ये मेरे लिए गलत है। वो बिना किसी सवाल के उस चीज़ को करते जा रहे हैं। और जब तक आप इस चीज़ को नहीं समझेंगे तब तक आप अपने माइंड की पावर को कभी इंक्रीज कर ही नहीं सकते। इस तरह से सोचिए, बहुत सारे लोग मूवीज़ में देखकर या किसी वेब सीरीज़ में देखकर स्मोकिंग को बहुत ज़्यादा कूल समझते हैं और उस चीज़ को करना शुरू कर देते हैं, लेकिन वो कभी अपने आप से ये सवाल नहीं पूछते कि क्या ये चीज़ मेरे लिए सही है या ये चीज़ मेरे लिए गलत है। अगर लोग अपने आप से ये सवाल पूछना शुरू कर दे तो वो बहुत सारी प्रॉब्लम से बच सकते हैं, खासकर अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से। बहुत सारे लोग फास्ट फूड खा रहे हैं, बस अगर वो फास्ट फूड जस्ट खाने से पहले अपने आप से सवाल पूछे कि क्या ये चीज़ मेरे लिए सही है, क्या ये मेरी हेल्थ के लिए सही है, मैं हर रोज़ फास्ट फूड खा रहा हूँ, तो उन्हें अपना जवाब मिल जाएगा और वो धीरे-धीरे अपने ऊपर अपना कंट्रोल पा सकेंगे। जैसे-जैसे आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना शुरू करेंगे वैसे-वैसे आपका दिमाग उस जेल से बाहर निकलेगा। जो भी सफल लोग होते हैं वो अपने काम की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं और इसीलिए वो उस काम को पूरा कर पाते हैं। बहुत सारे लोग अपने काम को पूरा इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि वो काम शुरू तो करते हैं, लेकिन वो कभी इस तरह से नहीं सोचते कि ये काम मेरी जिम्मेदारी है। जब तक आप इस तरह से नहीं सोचोगे तब तक आप कुछ भी कर लो, आप किसी भी काम को पूरा नहीं कर सकते। और जिम्मेदारी वही ले सकता है जिसको अपनी स्किल पर कॉन्फिडेंस हो, जो वो काम कर रहा है उस पर कॉन्फिडेंस हो, जो वो करने वाला है उस पर कॉन्फिडेंस हो। इसलिए रिस्पॉन्सिबल बनने के लिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि एक डिसीज़न लेने के लिए आपके पास एक इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। उस डिसीज़न को लेने के लिए वो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको मिलेगी वो उस इन्फॉर्मेशन से ही मिलेगी जब आपको पता होगा कि हाँ, मेरे पास ये डाटा है, मेरे पास उन लोगों की बताई हुई बातें हैं, तो मेरे अकॉर्डिंग यही सही होगा। मुझे लगता है, ये लगता है आप तभी कह पाएंगे जब आप श्योर होंगे, जब आप रिस्पॉन्सिबल होकर उस चीज़ को करना शुरू करेंगे। अगर आप बिल्कुल केयरलेस होकर किसी भी काम को करेंगे, चाहे वो कितना भी आसान काम हो, तो आप उसको कभी भी नहीं कर पाएंगे। तो आज सबसे पहले अपने आप से सवाल पूछना शुरू कीजिए और रिस्पॉन्सिबल बनिए कि क्या ये चीज़ मेरे लिए सही है या ये गलत है। जो भी मैं कर रहा हूँ इसका रिजल्ट क्या होगा। अगर मैं अगले एक महीने तक इस चीज़ को करता हूँ तो इसका रिजल्ट क्या होगा, कुछ अच्छा होगा या कुछ बुरा होगा। अपने आप से बार बार ये पूछिए, तभी आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले पाएंगे, अपने गोल की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले पाएंगे और इसी रिस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से आप फ्रीडम की तरफ बढ़ पाएंगे। Chapter number six, confidence. Confidence बनाने का सिर्फ एक तरीका है कि जिस चीज़ से आपको डर लगता है उस चीज़ को फेस कीजिए। जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे तब तक आप कुछ भी कर लो, चाहे आप कितना भी अच्छा सोच लो, आप अपना कॉन्फिडेंस नहीं बढ़ा सकते। कॉन्फिडेंस एक मेंटल स्टेट है जिसको आप तब डेवलप करते हो जब आप एक कीमत चुकाते हो, और वो कीमत है अपनी प्रॉब्लम्स को, अपनी समस्याओं को फेस करके। जब तक आप उनको फेस नहीं करोगे तब तक आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। आपको पब्लिक स्पीकिंग में डर लगता है, जब तक आप उस चीज़ को फेस नहीं करोगे तब तक आप पब्लिक स्पीकिंग में अच्छे नहीं बन सकते। आप स्टार्टिंग कीजिए दो लोगों से, फिर चार लोगों के सामने बोलना शुरू कीजिए, फिर एक हॉल में बोलिए, फिर ज़्यादा लोगों के सामने बोलिए। जब तक आप इस चीज़ को फेस नहीं करोगे तब तक आप पब्लिक स्पीकिंग को नहीं सीख सकते। इसी तरह से अगर आपको हाइट से डर लगता है तो आपको हाइट को फेस करना होगा। आप ये सोच कर कि मुझे डर नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, कभी भी उस डर को ख़त्म नहीं कर पाओगे जब तक आप उस डर को फेस नहीं करते। जब तक आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है अपने काम को लेकर, अपनी फील्ड को लेकर, जो प्रॉब्लम्स आपके सामने आने वाली है उनको लेकर, तब तक आप कभी भी सफल नहीं बन सकते। ये उसी तरह से है कि मान लीजिए आपकी गाड़ी ख़राब हो गई, लेकिन आपको उसके बारे में जीरो नॉलेज है, तो क्या आप उस गाड़ी को ठीक कर सकते हो? लेकिन एक मैकेनिक है जिसने पहले भी बहुत सारी गाड़ियाँ ठीक की है, उसके पास एक्सपीरियंस है, उसको नॉलेज है, उसने वो प्रॉब्लम्स पहले भी फेस की है, तो उसको कोई डर नहीं होगा, क्योंकि उसको पता होगा वो जो भी करेगा ठीक करेगा और उसकी वजह से गाड़ी ठीक हो जाएगी। ये चीज़ अपनी ज़िंदगी पर अप्लाई करके देखिए। आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स जो आती है उनको फेस कीजिए और उनसे जो भी आप सीखते हैं वो कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में आपको ज़रूर काम आएगा। ऑथर बताते हैं कि तीन चीज़ें हमेशा याद रखिए कि आपकी सेल्फ इमेज कैसी है, आप अपने बारे में क्या सोचते हैं, क्या आप हमेशा अपने आप को कोसते रहते हैं या फिर अपने बारे में हमेशा नेगेटिव सोचते हैं, तो ये भी आपके कॉन्फिडेंस पर एक बहुत गलत असर डालता है। उसी तरह से आपको ये भी पता होना चाहिए कि आप किन चीज़ों में अच्छे हैं और किन चीज़ों में कमज़ोर हैं, जिससे आप उन चीज़ों पर और काम कर पाए और अपनी कमज़ोरियों को अपनी स्ट्रेंथ बना पाए। और तीसरी चीज़ है, सब में अच्छा देखना शुरू कीजिए, तभी आप खुद में भी अच्छा देख पाएंगे। अगर आप सबकी गलतियां निकाल रहे हैं तो आप खुद की भी गलतियां ही निकालेंगे। इसलिए कॉन्फिडेंस बनाने के लिए ये भी ज़रूरी है। चैप्टर नंबर सेवन, एक्शन। इस दुनिया में एक्शन के बिना कोई भी चीज़ नहीं होती। कोई भी आपको रिजल्ट एक्शन के बिना नहीं मिलेगा। जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं वो काम करते हैं और तभी वो उस काम में आगे बढ़ पाते हैं। अगर आप शांत होकर सोचें तो जो भी चीज़ आप कर रहे हो, एक एक चीज़ वो एक एक्शन है। आप आज क्या कर रहे हो, आप क्या हर रोज़ सेम चीज़ें रिपीट कर रहे हो, तो ये भी एक्शन ही है। अगर आप किसी फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हो तो क्या आप उसके अकॉर्डिंग एक्शन कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, आपको ये सवाल अपने आप से पूछने होंगे। इसलिए ये याद रखिए कि आपको एक्शन तो लेने ही पड़ेंगे, चाहे आप कितना पॉजिटिव सोच लो, चाहे आप कितनी भी प्रेयर कर लो, जब तक आप अपने हाथ पैर नहीं हिलाने वाले तब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। आपको आइडियाज़ मिल सकते हैं, लेकिन उस आइडिया पे भी आपको ही काम करना पड़ेगा। इसलिए इस चीज़ को हमेशा याद रखिए कि आपकी छोटी-छोटी चीज़ें भी एक एक्शन की तरह ही काम करेगी और जब तक आप एक्शन नहीं लोगे तब तक आपको कोई भी रिजल्ट नहीं मिलने वाला। चैप्टर नंबर एट, मनी। हाँ, ये सच है कि पैसा खुशी नहीं खरीद सकता, लेकिन पैसा आपको एक कंफर्टेबल लाइफ दे सकता है और आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फिक्स कर सकता है। इस चीज़ से चाहे आप कितना भी भागो, लेकिन आपको इस चीज़ को एक्सेप्ट करना होगा। पैसा एक ऐसी चीज़ है जो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है और जब तक आप इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करोगे तब तक आप अपने आप को एक झूठ में रख रहे हो। हाँ, ये सच है कि पैसा आपको खुशी नहीं दे सकता है, वो हमेशा आपको खुश नहीं रखेगा, लेकिन आपकी बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होगी जिससे आप टेंशन फ्री हो जाओगे, चाहे वो हेल्थ रिलेटेड हो, चाहे वो स्टेबिलिटी हो, चाहे वो घर से रिलेटेड हो, कोई भी लग्जरी से रिलेटेड हो, आप बहुत ज़्यादा टेंशन फ्री हो जाओगे इन चीज़ों को लेकर।
सौ में से 97 ऐसे लोग होते हैं जिनको ये पता ही नहीं है कि वो पैसे से पैसा कैसे कमा सकते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि उनके अकॉर्डिंग पैसा आया, उसको खर्च कीजिए और सर्वाइवल कीजिए और उसको सेव कर लीजिए। लेकिन बहुत कम लोग ऐसे हैं जो पैसे को सही तरह से इन्वेस्ट करना, उससे और ज़्यादा पैसा कमाना जानते हैं और अपनी लाइफ को इम्प्रूव करना जानते हैं। आपको किस चीज़ के लिए पैसा मिलता है? आपको पैसा मिलता है आपकी जो भी स्किल है, चाहे आपकी कोई भी फील्ड हो, अगर आपके पास कोई अच्छी स्किल है तो आपको उसके लिए पैसा मिलेगा। उसी तरह से जितनी अच्छी आपकी स्किल होगी उतना ज़्यादा आपको पैसा मिलेगा। विराट कोहली एक बहुत ही अच्छे क्रिकेटर है, इसीलिए उन्हें बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है। लेकिन क्या विराट कोहली सिर्फ क्रिकेट से पैसा कमाते हैं? अगर कल वो क्रिकेट से संन्यास ले ले तो क्या उनके पास पैसा आएगा ही नहीं? नहीं, क्योंकि विराट कोहली बहुत सारी ब्रांड्स के साथ काम कर रहे हैं, उन्होंने बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ ले रखी है, उनके अपने रेस्टोरेंट्स है। तो आपको ये समझना होगा, एक स्किल आपने बनाई जिससे आपने पैसे कमाए, फिर आपने उस स्किल से जो पैसा आया उसको इस तरह से खर्च किया कि कल को हो सकता है आप उस स्किल के अकॉर्डिंग काम ना कर पाओ, लेकिन आपके पास हमेशा एक फाइनेंशियल फ्रीडम रहे, आपके पास पैसा आता रहे। ये चीज़ मैक्सिमम लोग कभी नहीं सीखते। बहुत सारे लोग यहाँ भी कहेंगे कि मेरी तो सैलरी कम है, तो इसका मतलब ये है कि आप कोई अच्छी स्किल प्रोवाइड नहीं कर रहे हो। आप जो भी कर रहे हो उसमें सबसे अच्छा काम करके देखो, अपनी स्किल को और अच्छा बढ़ाओ। जब आप डेडिकेशन से काम करोगे तो लोग आपकी सैलरी और आपको और ज़्यादा पैसे देने के लिए तैयार हो जाएंगे। क्योंकि अपने आसपास देखिए, अगर आपको भी अपने घर का काम किसी से करवाना है तो आप किसी ऐसे इंसान से करवाएंगे जो अच्छे से काम करता है, चाहे आपको थोड़ा ज़्यादा ही पैसा देना पड़े। इसी तरह से जो बड़ी-बड़ी कंपनीज है या जिन लोगों को अपना कोई काम करवाना है जिसमें आपकी स्किल है, तो अगर आप अच्छा काम करते हो तो जिनके पास पैसा है वो आपसे काम करवाएंगे। और ऐसा नहीं है कि लोगों के पास पैसा नहीं है, लोगों को ऐसे लोग नहीं मिल रहे हैं जिनके पास अच्छी स्किल है। उनको लोग मिलते हैं पर उनके पास उतनी अच्छी स्किल नहीं है। बहुत सारे लोग वीडियो एडिटिंग सीखते हैं लेकिन वो उस लेवल की वीडियो एडिटिंग नहीं सीखते जैसी लोगों को चाहिए, तो फिर उन्हें पैसा नहीं मिलता। लेकिन अगर किसी को बहुत बहुत अच्छी हाई लेवल की वीडियो एडिटिंग आती है तो उससे जाकर पूछिए कि वो कितना अच्छा कमा रहा है। इस तरह से अपनी फील्ड में एवरेज मत बनिए या एक लर्नर मत बनिए, उसमें सबसे अच्छा कुछ करके दिखाइए। और जब आप ऐसा करेंगे आपको आपकी स्किल का अच्छा पैसा मिलेगा। इस चीज़ को आप जितना अच्छे से अपने दिमाग में डाल लो आपका उतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसलिए ये याद रखो, पहले आप अपनी स्किल से पैसा कमाओगे, फिर उसके बाद जो पैसा आएगा उसको आप कुछ पार्ट्स में डिवाइड करोगे। मतलब एक पार्ट तो वो जो आप अपने लिए रखोगे, अपनी हेल्थ, अपनी फैमिली और बाकी चीज़ों के लिए, और एक पार्ट आप वो पक्का रखोगे जिसको आप इन्वेस्ट करोगे, चाहे वो कहीं भी हो। लेकिन याद रखो, डिसीजन लेने से पहले वो इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। चैप्टर नंबर नाइन, गोल्स। अगर आपका कोई गोल नहीं है तो आप ये कैसे कह सकते हो कि आप सफल नहीं हो रहे हो या फिर आप सही रास्ते पर हो। गोल सेट करना एक बहुत ज़रूरी चीज़ है, लेकिन लोगों के साथ प्रॉब्लम यह है कि वो बड़ा गोल सेट नहीं करना चाहते, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये अचीव कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और ऐसा होता इसलिए है क्योंकि उन्हें इसके लिए अपनी लिमिट्स को क्रॉस करना पड़ेगा, और लिमिट्स क्रॉस करने का मतलब ये है कि अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा, और अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना बहुत कम लोगों को पसंद होता है। इसीलिए बहुत ज़्यादा लोग अनहेल्दी है, क्योंकि फिट रहने के लिए हर रोज़ अपने कंफर्ट जोन को छोड़ना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं है कि कंफर्ट जोन सक्सेसफुल लोगों का नहीं होता है, सबका अपना एक कंफर्ट जोन होता है, लेकिन फ़र्क यही है कि वो उस कंफर्ट जोन को छोड़ सकते हैं, वो अपने माइंड को कंट्रोल करना जानते हैं। अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको ये कहा था कि अपने माइंड को कंट्रोल करना सीखो, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना सीखो। वो रिस्पॉन्सिबिलिटी जब आप लोगे, इस कंफर्ट जोन को आप छोड़ दोगे और अपने गोल को अचीव करने के लिए आप काम कर पाओगे। इसीलिए वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़रूरी है। अगर आप मेहनत कर रहे हो, आप इम्प्रूव कर रहे हो, लेकिन एक समय पर आकर आपको सब कुछ कंफर्टेबल लग रहा है और आपको लग रहा है कि आपको सब कुछ आता है, तो याद रखो आपका डाउनफॉल शुरू हो सकता है। क्योंकि जब भी आपको ये लग रहा है कि आप कि आपको सब कुछ आता है, आप कुछ भी कर सकते हो, तो आप एक इल्यूज़न में जी रहे हो। और ये इल्यूज़न इसलिए हुआ है क्योंकि आप एक कंफर्ट जोन में बैठ चुके हो। और जिस दिन आप कोई प्रॉब्लम का सामना करोगे, उस दिन आपको इस कंफर्ट जोन को ज़बरदस्ती तोड़ना पड़ेगा और वो चीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल होगी। इसलिए अपने दिमाग में एक चीज़ रखो कि अपने आप को बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल मत करो किसी भी सिचुएशन को लेकर। अपने दिमाग में एक चीज़ रखो कि अप एंड डाउन तो ज़िंदगी में चलता ही रहेगा और उस चीज़ के लिए अपने आप को हमेशा तैयार रखो। इसी तरीके से आप किसी भी गोल को अचीव कर सकते हो। जब तक आपके दिमाग में ये चीज़ें नहीं हैं, तब तक आप किसी भी गोल को अचीव नहीं कर सकते। चैप्टर नंबर टेन, एटीट्यूड। लोग आपको क्या बोल रहे हैं, लोग आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, वो आपके साथ क्या कर रहे हैं, इस चीज़ पर तो आप कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन आप क्या रिस्पॉन्स देते हो इस चीज़ पर आप कंट्रोल कर सकते हो, और इसी चीज़ को एटीट्यूड कहते हैं। अर्ल नाइटिंगेल कहते हैं कि एटीट्यूड एक बहुत पावरफुल वर्ड है। आपके सामने क्या सिचुएशन है और आप उस पर कैसा रिएक्ट करते हो, ये आपके एटीट्यूड के बारे में सब कुछ बता देता है। अगर आप किसी की छोटी सी बात पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हो तो ये आपको दिखाता है कि आप कितने कमज़ोर हो।
अगर आप किसी के बहुत ज़्यादा कुछ बोलने पर खुश हो जाते हो तो ये भी आप दिखाता है कि आप किसी की भी बातों में आ सकते हो। इसलिए आपका एटीट्यूड बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए, जिसकी वजह से आप लोगों को पढ़ सके, क्योंकि बहुत सारे लोग आपको अनस्टेबल करने की कोशिश करेंगे, लेकिन अगर आपका एटीट्यूड स्ट्रांग है तो वो आपको अनस्टेबल नहीं कर पाएंगे। बहुत सारे लोग सिर्फ आपको अच्छा महसूस इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि वो क्योंकि वो आपसे कोई ना कोई फ़ायदा लेना चाहते हैं और इसलिए आप उनकी बातों में आकर खुश हो जाते हो। तो यही चीज़ आपको समझनी होगी। अगर आपका एटीट्यूड स्ट्रांग होगा तो आप ये समझ जाओगे कि कौन मेरा फ़ायदा लेना चाहता है और कौन सच में मेरा अच्छा चाहता है। अगर आप अपने नेगेटिव एटीट्यूड को कंट्रोल करना सीख जाओ तो आप सिचुएशन पर अच्छा रिस्पॉन्स देना सीख जाओगे। अब ऐसा नहीं है कि नेगेटिव एटीट्यूड पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। सब लोग बुरा फील करते हैं, सब लोगों को गुस्सा भी आता है, लेकिन जो मैटर करता है वो है कंट्रोल। अगर वो कंट्रोल आपके अंदर है तो आप बड़ी से बड़ी सिचुएशन को भी अच्छे से हैंडल कर लोगे। और ये तभी होगा जब आप एक अच्छा एटीट्यूड बिल्ड करोगे। और अच्छा एटीट्यूड बिल्ड करने के लिए आपको अच्छी चीज़ें सुननी होगी, पढ़नी होगी, देखनी होगी। आपको उन लोगों को देखना होगा जिनका अच्छा एटीट्यूड था, जिनका इस तरह का एटीट्यूड था। जब उनको आप पढ़ोगे, उनको सुनोगे, उनको देखोगे, तभी आप उनकी तरह एटीट्यूड को बना पाओगे। Chapter number 11, creativity. Creativity एक बहुत पावरफुल चीज़ है। सब लोग सब चीज़ों के बारे में जानते हैं, लेकिन एक क्रिएटिव इंसान ही ये सोच सकता है कि इस चीज़ से मैं क्या बना सकता हूँ। हम में से बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि क्रिएटिव होने का मतलब ये है कि आप कुछ अच्छा लिखो, या फिर आप एक अच्छा म्यूज़िक बनाओ, या कोई आप आर्टिस्ट हो, या फिर आप एक्टर हो। 95% जो पॉपुलेशन है वो ये सोचती है कि वो क्रिएटिव नहीं है, लेकिन उनकी समझ ही यहाँ पर गलत है, क्योंकि कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो क्रिएटिविटी के बिना पैदा हुआ हो। हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ क्रिएटिव होता है। आपको क्रिएटिव चीज़ें करने के लिए उस फील्ड में अलग सोचना शुरू करना होगा और इसी बेस पर आप आगे बढ़ोगे। एक छोटा बच्चा, उसको पहले से कोई भी चीज़ पता नहीं होती, वो धीरे धीरे हर चीज़ को सीखता है, चाहे वो कोई भी चीज़ हो। तो आप ये कैसे कह सकते हो कि आप क्रिएटिव नहीं हो? आपने हर चीज़ यहाँ आके सीखी, आपने बोलना सीखा है, सब कुछ सीखा है। तो हर इंसान क्रिएटिव है, लेकिन बड़े होते होते हम उस इमेजिनेशन को ही बंद कर देते हैं। इमेजिनेशन एक ऐसा डोर है जो आपकी क्रिएटिविटी को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बना सकता है, लेकिन हम अपनी इमेजिनेशन को इसलिए बंद कर देते हैं क्योंकि हमें लगता है कि क्या फ़र्क पड़ता है मेरे सोचने से या मेरे इस चीज़ को इस तरीके से सोचने से क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन जो लोग इस पर ध्यान देते हैं वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव बनते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि बहुत सारे लोग स्ट्रेस में हैं और उनका शेड्यूल बहुत ज़्यादा बिजी है और ऐसा नहीं है कि उनको बहुत काम है, बस उन्होंने अपने आप को एक ऐसे शेड्यूल में रख लिया है जहाँ पर उनके पास खाली टाइम ही नहीं है। क्रिएटिव होने के लिए आपका खुद के साथ समय बिताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपने आप से एक सवाल पूछिए कि आपने खाली बैठकर अपना मोबाइल साइड में रखकर सिर्फ चुपचाप बैठकर अपने ऊपर ध्यान कब दिया था? लास्ट टाइम ऐसा कब हुआ था जब आप खाली बैठकर आंखें बंद करके सिर्फ अपनी फील्ड के बारे में जो आप कर रहे हो उसके बारे में कुछ अलग सोच रहे थे? शायद आपने ऐसा पहले सालों पहले किया होगा। तो बस इस चीज़ को कुछ महीने तक करके देखिए और आप ये देखेंगे कि आप अपनी फील्ड में या जो भी आप कर रहे हैं उसमें बहुत क्रिएटिवली काम कर पाएंगे, चाहे वो फिर कोई भी काम हो। एक राइटर को कुछ लिखने के लिए अकेले बैठना पड़ता है, एक म्यूजिशियन को म्यूजिक बनाने के लिए अकेले काम करना पड़ता है, एक्टर को अपनी एक्टिंग को और अच्छा बनाने के लिए अकेले में एक्टिंग करनी पड़ती है। तो आप जिस फील्ड में हैं, आपने लास्ट टाइम अपने मोबाइल को साइड में रख के उसके बारे में क्लियरली कब सोचा था? अपने आप से सवाल पूछिए। आपकी क्रिएटिविटी कुछ ही हफ्तों में और महीनों में सामने निकल कर आएगी। Chapter number 12, communication. Communication एक ऐसी चीज़ है जो आपकी पर्सनल ग्रोथ और करियर ग्रोथ को बहुत आगे बढ़ा सकती है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि कम्युनिकेशन का मतलब सिर्फ ये है कि आपको अच्छे से बोलना आता हो। कम्युनिकेशन दोनों तरफ होता है, एक तरफ कभी भी कम्युनिकेशन नहीं होता। मान लीजिए आप किसी का इंटरव्यू ले रहे हैं जो बहुत ज़्यादा बोलता है, बहुत ही ओवर बोलता है, लेकिन वो कुछ भी आइडिया सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। क्या आप एक ऐसे इंसान को आप जॉब देंगे? बिल्कुल भी नहीं। और दूसरी तरफ एक इंसान है जो बहुत कम बोलता है, जो सिर्फ सुन ही रहा है, क्या वो भी अच्छा है? बिल्कुल भी नहीं। लेकिन एक तीसरा इंसान है जो सुनने में भी अच्छा है, बोलने में भी अच्छा है और पॉइंट टू पॉइंट अपनी बात रखता है। वो इंसान बहुत ज़्यादा आगे बढ़ेगा। कम्युनिकेशन अच्छा बनाने के लिए आपको दूसरों में चीज़ें नोटिस करके उनको उसके लिए अप्रिशिएट करना चाहिए, चाहे वो आपके घर में हो, ऑफिस में हो, आपके स्कूल में हो, कॉलेज में हो। अगर किसी ने कुछ अच्छा काम किया तो उसको अप्रिशिएट कीजिए। ये चीज़ कम्युनिकेशन में ही आती है। किसी ने आपकी कोई हेल्प की तो उसको थैंक यू बोलिए। कोई आपको कुछ बता रहा है तो उसको ध्यान से सुनिए।
ये चीज़ भी कम्युनिकेशन में ही आती है। आज मैक्सिमम लोगों की ये प्रॉब्लम है कि बोलने के लिए सबके पास बहुत कुछ है, लेकिन सुनने वाले लोग बहुत कम हैं और जो सुनना जानते हैं वो लोग एक बहुत अच्छे कम्युनिकेटर है, उनके साथ बहुत सारे लोग बैठते हैं और जो लोग सुनते हैं वो अपनी लाइफ में हमेशा इम्प्रूव ला सकते हैं। क्योंकि जो लोग सुनना नहीं चाहते, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो। मैं फिर से आपको विराट कोहली का एक एग्जाम्पल देता हूँ। मान लीजिए वो ये कहना शुरू कर दे कि कि मैं तो बिल्कुल परफेक्ट खेलता हूँ, मुझे किसी भी चीज़ में इंप्रूवमेंट की ज़रूरत ही नहीं है, और वो अपने कोच की सुनना बंद कर दे, तो क्या वो कभी अपनी गेम को इम्प्रूव कर पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं। अगर वो सुन रहे हैं तभी वो अपनी गेम को इम्प्रूव कर पा रहे हैं, वो अच्छी चीज़ें सीख पा रहे हैं। इसलिए अगर आपको अच्छी चीज़ें सीखनी है, अपनी बुरी चीज़ें दूर करनी है, तो आपको सुनना भी पड़ेगा और दूसरों से अगर अच्छा कनेक्शन बनाना है तो आपको बोलना भी पड़ेगा। अब बहुत सारे लोगों के साथ ये प्रॉब्लम होती है कि वो हिंदी में कम्युनिकेशन करने में अच्छे हैं, लेकिन जहाँ पर इंग्लिश की बात आती है वहाँ पर वो कम्युनिकेट कर ही नहीं पाते हैं, क्योंकि उनकी इंग्लिश अच्छी नहीं है। और फिर वो ये सोचते हैं कि वो इंग्लिश जितनी ज़्यादा पढ़ेंगे वो इंग्लिश उतने अच्छे से बोल पाएंगे, या इंग्लिश मूवीज़ को देखकर वो इंग्लिश उतनी अच्छे से बोल पाएंगे। ऐसा कुछ हद तक हो सकता है, लेकिन अगर आपको किसी भी लैंग्वेज में, चाहे वो इंग्लिश हो या कोई और दूसरी भी लैंग्वेज हो, अगर आपको उसमें भी अपनी अच्छी कम्युनिकेशन स्किल बनानी है तो उस लैंग्वेज में सोचना शुरू कर दीजिए। अगर आपको इंग्लिश अच्छे से बोलनी है तो इंग्लिश में सोचना शुरू कर दीजिए। नॉर्मली आप हिंदी में सोचते हैं, लेकिन जैसे ही आप कुछ महीनों तक इंग्लिश में सोचना शुरू करेंगे ज़बरदस्ती, आप देखेंगे धीरे धीरे आपकी इंग्लिश बोलने की तरीके में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आएगा। इसीलिए आपके लिए इंग्लिश बोलना और उसमें कम्युनिकेट करना भी बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा और आपके लिए इंग्लिश एक नॉर्मल लैंग्वेज बन जाएगी। इंग्लिश को एक हाई क्लास लैंग्वेज मत समझिए, एक लैंग्वेज को बस लैंग्वेज समझिए, चाहे वो हिंदी हो, इंग्लिश हो या कोई और लैंग्वेज हो। इसको एक हाई क्लास या लो क्लास से मत जोड़िए। इंग्लिश बोलने में बहुत सारे लोग इसलिए कतराते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि एक हाई क्लास लैंग्वेज है और अगर इसमें कुछ गलती हो गई तो लोग जज करेंगे, और लोग जज करते भी हैं, लेकिन जब तक आप खुलकर बोलेंगे नहीं, जब तक आप इंग्लिश में सोचेंगे नहीं, तब तक आप अच्छे से इस चीज़ में कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं कर पाएंगे। याद रखिए, जब तक डर का सामना नहीं करोगे तब तक उस डर से आप कभी भी बाहर नहीं निकल सकते। वो कॉन्फिडेंस आप कभी भी अच्छे से नहीं बिल्ड कर पाओगे। आपके पास मोबाइल फ़ोन है, उसमें रिकॉर्डिंग खोलिए और इंग्लिश में बोलना शुरू कीजिए। जिस भी लैंग्वेज को आप सीख रहे हो उसमें बोलना शुरू कीजिए। धीरे धीरे आप ये देखेंगे कि आपके अंदर इम्प्रूवमेंट हो रही है। तो ये थे वो बारह प्रिंसिपल जो आपको सफल होने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इन बारह प्रिंसिपल्स को फॉलो करके आप सफल बन सकते हो। इस बुक को आप अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट से ख़रीद भी सकते हो। आज के लिए बस इतना ही।